इंसान खाने वाला भूतिया परिवार। बहुत समय पहले किसी जंगल में एक भूतिया परिवार रहता था। भूतिया परिवार में मम्मी भूत, पापा भूत और उनका एक छोटा सा बेटा भूत थे। वो जंगल के जानवरों को खाकर अपना पेट भरा करते थे।
आज मैं हमारे लिए हाथी लेकर आया हूँ।
आज हम हाथी खाएंगे।
इस तरह बहुत समय बीत गया। फिर एक दिन भूत के बेटे ने कहा,
भूत पापा, मैं रोज रोज कभी हाथी तो कभी हिरन खाकर बोर हो गया हूँ। अब मुझे कुछ और खाना है।
लेकिन हर जंगल में तुम्हें यही जानवर खाने को मिलेंगे।
ऐसा है तो हम शहर चलते हैं, वहां हम मोटे मोटे मुलायम मुलायम इंसान खाएंगे।
हाँ, ये ठीक रहेगा।
अब हम शहर जाएंगे और इंसान खाएंगे। <laughs>
उसी रात वो तीनों शहर के लिए निकल गए। तीनों भूत गाते हैं, हम शहर जाएंगे, शहर में इंसान खाएंगे, हम शहर जाएंगे।
हम शहर जाएंगे, इंसान खाएंगे, शहर जाएंगे, इंसान खाएंगे। <laughs>
शहर पहुंचकर उन्होंने देखा कि हर तरफ इंसान ही इंसान है।
पापा भूत, यहाँ तो बहुत सारे इंसान हैं।
हाँ, यहाँ तो छोटे बड़े पतले मोटे कई तरह के इंसान हैं। <laughs>
बहुत मजा आया।
बहुत मजा आया।
और फिर वो तीनों वहीं पार्क के पास ही बने एक खाली खंडर में रहने लगे। अब भूत पापा रोज पार्क से एक इंसान उठाकर ले आता और वो तीनों उसे बड़े मजे से खाते।
ये इंसान तो बहुत स्वादिष्ट होते हैं। <laughs>
पेट भर कर खाओ भूत बेटे, क्योंकि शहरों में इंसान कभी खत्म नहीं होते।
ऐसे ही बहुत दिन बीत गए। एक दिन सोसाइटी के सेक्रेटरी ने नोटिस किया कि पार्क में अब कम लोग आने लगे हैं। ये सोचकर वो पास ही के एक पुलिस स्टेशन में गया।
मुझे लगता है कि पार्क में कुछ गड़बड़ी चल रही है। आप जल्दी कुछ कीजिए।
ओ, आप चिंता मत कीजिए सेक्रेटरी साहब, मैं जल्द ही पता लगाता हूँ।
पुलिस इंस्पेक्टर ने पार्क में जगह-जगह सीसीटीवी कैमरा लगवा दिए। फिर जब अगले दिन उन्होंने कैमरा की रिकॉर्डिंग देखी तो वो हैरान रह गए। कैमरा में साफ दिख रहा था कि एक इंसान हवा में उड़ता हुआ पार्क से बाहर जा रहा है।
ओ, सेक्रेटरी साहब, ओ ये इंसान ऐसे उड़ता हुआ इस खंडर में क्यों चला जा रहा है?
मुझे लगता है कि इसे कोई भूत लेकर जा रहा है।
अब मुझे तो लगता है इसे कोई भूत लेकर जा रहा है, और लेकिन रिकॉर्डिंग में तो कोई भूत दिखाई नहीं दे रहा। अब हम क्या करेंगे? अब मैं तो सिर्फ इंसानों को पकड़ना जानता हूँ, मुझे भूतों को पकड़ना नहीं आता। इसलिए माफ कीजिए सेक्रेटरी साहब, मैं इसमें आपकी कोई मदद नहीं कर सकता।
ये सुनकर सोसाइटी के सेक्रेटरी निराश हो गए और वहां से चले गए। उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करें।
मैं क्या करूं? सोसाइटी के लोगों को बताया तो वो घबरा जाएंगे।
ये सोचकर उन्होंने किसी को कुछ नहीं बताया और दूसरी तरफ रोज पार्क में एक इंसान गायब होता रहा। अब सेक्रेटरी से रहा नहीं गया। उन्होंने सोसाइटी के सभी मेंबर्स की मीटिंग बुलाई और उन्हें सारी बात बताई और कहा,
ये भूत पार्क के पास वाले खंडहर में रहता है। अब आप ही बताइए मुझे क्या करना चाहिए?
भूत भूत का हम क्या कर सकते हैं? मुझे लगता है हमें ये सोसाइटी छोड़कर चले जाना चाहिए।
लेकिन हम इतनी बड़ी सोसाइटी छोड़कर कहां पर जाएंगे?
लेकिन यहाँ रहे तो भूत हमें खा जाएगा।
हाँ, मगर सोसाइटी को छोड़कर भागना गलत होगा। मुझे लगता है कि हमें उन भूतों को यहीं से भगाना चाहिए। लेकिन कैसे? मेरे पास एक आइडिया है।
और फिर आइडिया के अनुसार उन्होंने पूरे पार्क में पोस्टर लगवा दिए कि
अगले हफ्ते सेक्रेटरी साहब का जन्मदिन है और अपने जन्मदिन पर सेक्रेटरी साहब भूत का बना केक काटना चाहते हैं, इसलिए जो भी भूत पकड़कर लाएगा सेक्रेटरी साहब उसे लाख रुपए देंगे।
जब ये बात bhootiya परिवार को पता चली तो वो बहुत डर गए।
ये इंसान तो बहुत खतरनाक है, ये तो हम भूतों का केक बनाकर खाते हैं।
अगर हम इन इंसानों के हाथ लग गए तो ये हमारा केक बनाकर खा जाएंगे।
पापा भूत, मम्मी भूत, मुझे इन इंसानों से डर लग रहा है। मुझे वापस जंगल जाना है। पापा भूत, मुझे वापस जंगल ले चलो। मैं रोज रोज हाथी ही खा लूंगा और कभी जंगल के खाने से बोर नहीं होऊंगा।
रो मत बेटे भूत, हम अभी वापस जंगल चलते हैं।
और इस तरह सोसाइटी के लोगों के एक झूठ से डरकर bhootiya परिवार वापस जंगल लौट गया और सोसाइटी वालों को bhootiya परिवार से मुक्ति मिल गई।